नमस्कार दोस्तों, मैं प्रभात कुमार स्वागत करता हूं आपका आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Prabhat Trading Service. दोस्तों लेके आ गया हूं आपके लिए शानदार, जानदार और धमाकेदार वीडियो। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कल के मार्केट का व्यू। दोस्तों जैसा कि हमने एक चीज डिस्कस किया था कि आज मार्केट अगर नीचे आएगा तो आपको प्यार से खरीद लेना है, उसको प्यार से बाय कर लेना है। आज क्या देखने को मिला? आज एक्चुअल में वही चीज आपको देखने को मिली। अब हम जानने वाले हैं कल क्या है हमारा। कल निफ्टी और bank nifty का वीकली एक्सपायरी है, यानी क्या आपको देखने को मिलेगा कल, क्या अपसाइड मूवमेंट देखने को मिलेगी या डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिलेगी, सबको जानेंगे आज की वीडियो में। अलॉन्ग विद this हम जानने वाले हैं दो stock के बारे में व्यू जो आपको कल अच्छा खासा मोमेंटम प्रोवाइड कर सकें। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को ना आप एंड तक देखिएगा। अगर आपने एक भी पॉइंट मिस किया पूरी वीडियो को आप मिस कर देंगे, तो मैं चाहूंगा वीडियो को एंड तक देखें। और आज की वीडियो का हम एम रखते हैं 2000 प्लस लाइक। दोस्तों आज हम जानने वाले हैं अपना परफॉर्मेंस, मतलब क्या बताऊं मैं, अरे वाह वाली हमारे stock ने परफॉर्मेंस दी है, तो वीडियो को जरूर देखिएगा। हमारे परफॉर्मेंस भी मैं बताने वाला हूं स्टार्टिंग की वीडियो में। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। दोस्तों आज जो मार्केट में मूवमेंट देखने को मिली बहुत ही रेंज बाउंड मूवमेंट थी। अच्छा आइए पहले मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं कि मैंने कल आपको निफ्टी में क्या बताने का और bank nifty में क्या बताने का प्रयास किया था। दोस्त जैसा कि आपने कल की वीडियो में देखा होगा, हमने आपको निफ्टी बताया था कि देखो भाई निफ्टी जब तक 11,240 के ऊपर रहता है, 40-50 के ऊपर रहता है, तब तक आपको क्या करना है, बाय का ही सोचना है डिप में। आज क्या हुआ और आज निफ्टी क्या हुआ, गैप डाउन खुला, हल्का फुल्का यहाँ पे रेंज बनाया, सस्टेन किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या शार्प अपसाइड रैली मूवमेंट हमें देखने को मिली है। दोस्तों मैंने निफ्टी को टारगेट बुक करने को बोल दिया था टेलीग्राम ग्रुप में, जाके एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है। तो सेम एग्जैक्टली हमें वही मूवमेंट देखने को मिला जैसा हमने डिस्कशन किया था सेशन में। अच्छा बात करें अगर हम bank nifty की, तो देखिए हमने आपको बताया था कि देखो bank nifty जब तक 22,000 के ऊपर रहेगा आपको बाय करके चलना है, 21,900 का आपको ऐसे लगा के चलना है। आज क्या हुआ, exactly bank nifty gap down खुला, रेंज बनाया, यहां कहीं अगर आपने बाय किया होगा आपको अच्छा खासा एक प्रॉफिट हो गया होगा। तो देख रहे हैं आप किस हिसाब से मार्केट बिहेव कर रहा है, ठीक है। अच्छा और दोस्तों आज आपने मेरे ख्याल से बहुत बढ़िया मुनाफा कमाया होगा HDFC AMC में। दोस्तों HDFC AMC लगातार आज पूरे दिन भर स्लोली स्लोली बहुत गिरा है, कहने का मतलब ऊपर गया था और धीरे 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 ये अच्छा खासा इसने डेज लो की तरफ क्लोजिंग दिया। तो मेरे ख्याल से आपने एक अच्छा खासा प्रॉफिट किया होगा HDAMC में। अच्छा बात करें मैकडॉवेल की, दोस्तों मैकडॉवेल का ट्रेड भी अच्छा था हमारा। कहने का मतलब हमने आपको क्या बताया था, देखो दोस्तों कि जब उछाल मिलेगा आपको बेचना है। आप देख सकते हैं कि उछाल मिला था। चलिए मान लीजिए आपने टॉप पे शॉर्ट सेलिंग किया होगा, अगर आपने यहीं कहीं भी शॉर्ट सेल किया होगा तो आपको थोड़ा बहुत यहां पे प्रॉफिट मिल गया होगा। कहने का मतलब ये दोनों ट्रेड कंसोलिडेशन के साथ आज नीचे जा रहे थे। ऑब्वियसली देखिए मार्केट रेंज बना रहा था। और मैं आपको मैं एक चीज बता दूं, आप एक चीज सरप्राइज होंगे दोस्तों, निफ्टी और bank nifty ऊपर जा रहा था, परंतु HDFC, AMC और एम मैकडॉवेल, ठीक है, मैकडॉवेल नीचे जा रहा था। दोस्तों इससे बढ़िया analysis आपको और क्या चाहिए, इतना मैं आपको परफेक्ट analysis दे रहा हूं, that is it, ठीक है। सो आई होप आपने अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा हमारे दोनों stocks में। अच्छा, मैंने टेलीग्राम पे आपको दो, दो stock और दिए थे, एक आपको मैंने एबीबी दिया था, इसमें भी आपको छह, पांच छह पॉइंट मिले थे, ठीक है, एबीबी में, और मैंने आपको जुबिलेंट फूड दिया था। दोस्तों मैं टेलीग्राम पे चार्ट भी शेयर करता हूं ताकि आप लोग थोड़ा वहां पे सीख भी पाए, ठीक है। जिस टाइम मैंने टेलीग्राम पे, अ, ये जुबिलेंट फूड दिया था, वहां से जुबिलेंट फूड ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दस रुपए का मूवमेंट नीचे साइड दिखाया, ठीक है। तो टेलीग्राम पे जितने भी लोग जुड़े हैं उतने उन्होंने अच्छा खासा एक प्रॉफिट जनरेट किया। चलिए अब हम जानते हैं कल के मार्केट का व्यू। दोस्तों कल जैसा कि आपको पता है निफ्टी और bank nifty का वीकली एक्सपायरी है, तो जो रणनीति है हम बाय की रखेंगे, यानी डिप में बाय का रखेंगे, यानी जितने के आसपास आज आया था निफ्टी दो ग्यारह हजार दो सौ पचास के आसपास, वहां कहीं आसपास आएगा, आपको बाय करके चलना है। अच्छा, कल के डेट में आपको कॉशियस भी रहना है, ठीक है, ऐसा नहीं कि आपको ऊपरी लेवल पे बाइंग करते रहना है, डिप में बाय करना है, ठीक है। अच्छा, यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पे निफ्टी ने क्या फॉर्म किया, यहां पे निफ्टी ने डबल टॉप भी फॉर्म किया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो निफ्टी अगर कल के डेट में अगर इस लेवल के ऊपर निकलता है तो एक और शार्प अपसाइड मूवमेंट देखने को मिलेगी। तो आपको कल निफ्टी को कितने के टारगेट के लिए बाय करना, आपका टारगेट रहेगा, आपका टी वन रहेगा 11,360 का और 11,400 का आपका टारगेट रहेगा निफ्टी में, ठीक है। तो इन दो टारगेट के लिए आप निफ्टी को प्ले कर सकते हैं अपसाइड के लिए। और इसका वाइस वर्सा तो आपको पता ही है कि अगर 11,250 का लेवल टूट जाए तो फिर नीचे साइड इसमें एक शार्प फॉल देखने को मिल सकता है निफ्टी में। तो ये दो चीज आप रेडी रखिएगा कल के लिए, कल मार्केट वोलेटाइल हो सकते हैं, ठीक है। आज क्या हुआ, आज मार्केट रेंज में रह गया, अब कल एक मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहां पे आप देख सकते हैं एग्जैक्टली निफ्टी में बिल्कुल एक रेंज यहां पे बन चुका है। तो let us सी कल कहां ब्रेकआउट होता है, चांसेस हैं ऊपर साइड के लिए। अच्छा, बात करें अगर bank nifty के, देखो दोस्तों bank nifty में भी हम सेम रणनीति रखेंगे बाय ऑन डिप्स की, क्योंकि जैसा कि हमने पढ़ा था कि 22,000 का क्या था दोस्तों, 22,000 का एक आपका बहुत ही crucial and critical support level है, ठीक है। जब तक इसके ऊपर रहेगा bank nifty आपको बाय ही करके चलना है। अब दोस्तों क्या है, अब bank nifty में कल अगर फ्रेश मूवमेंट स्टार्ट होगी तो आपको इसके ऊपर देखने को मिलेगा, यानी 22,000, आप देख रहे हैं 1 2 3 4, ये जो, ये जो, ये जो लेवल है 22,350 का है। अगर 22,350 के अगर ऊपर लगातार कैंडल बंद हो जाती है तो फिर इसमें bank nifty में एक अपसाइड रैली देखने को मिलेगी। कहां तक आपका टारगेट 1 हो जाएगा 22,500 एंड टारगेट 2 हो जाएगा आपका 22,000।
सिक्स हंड्रेड का। तो ये दो आपको टारगेट देखने को मिलेंगे bank nifty में अपसाइड, ठीक है। बाकी नीचे आपको मिले बाईस हजार के आसपास तो आप बाय करके चल सकते हैं, फिर से वही twenty one thousand nine hundred का एसएल लगा के आप, ठीक है। तो इस प्रकार से हमको प्ले करना है रेंज कल निफ्टी और bank nifty में। I hope आप समझ गए हैं। दोस्तों मैं आपको एक अपडेट दे दूं, आपको तो पता ही होगा हमने आ, कल टीसीएस दिया था, कल परसों, ठीक है। टीसीएस कल तो गिरा नहीं, मतलब कल वाइप आउट किया था उसने अपनी बढ़त, परंतु आज 20 से 30 रुपए गिरा है। तो देखिए चीजें आपको समझना है, जो मैं stock देता हूं, ठीक है, उसमें आपको प्राइस एक्शन जहां बनते हो देखिए वहां पे ट्रेड करना है। आप ब्लाइंडली किसी के भी लेवल पे ट्रेड करोगे तो आपको लॉस ही होने वाला है, इसको आप समझना है। आपको analysis फॉलो अप करना है, ठीक है। चलिए हम जान चुके हैं निफ्टी और bank nifty का व्यू, अब हम समझते हैं अपने stocks के बारे में व्यू। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर ले ताकि जो भी हम रेगुलर अपलोड करें वो आपके पास रेगुलर एंड कंसिस्टेंट बेसिस पे पहुंच सके। तो ये जानते हैं अपना पहला stock, जो पहला stock है हमारी लिस्ट में उसका नाम है एक्सिस बैंक। दोस्तों एक्सिस बैंक को हमको बाय करके चलना है, क्यों? क्योंकि देखिए एक्सिस बैंक ने एक बहुत ही क्रूशियल रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे चुका है। मैंने यही रेजिस्टेंस सेम आज ना चार्ट मैंने सेंड किया था टेलीग्राम ग्रुप में, आप जाके देखिएगा एबीबी का। एबीबी में एग्जैक्टली यही चार्ट स्ट्रक्चर बना था और एबीबी ने ब्रेकआउट दिया था और एक पांच छह रुपए की मूवमेंट हमें प्रोवाइड की थी। अच्छा, यहां पे आप देख सकते हैं क्या हुआ एक्सिस बैंक में, वन टू थ्री एंड फोर, चार बार रेजिस्टेंस, चार बार रेजिस्टेंस लिया करता था और रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे चुका है। इसका मतलब क्या है दोस्तों? इसका मतलब है चांसेस किसके हैं दोस्तों? चांसेस हैं ऊपर जाने के। क्या करके चलना है? बाय करके चलना। आपका एसएल कितना होगा? आपको एसएल लगाना है 445 का, यानी सो थोड़ा ध्यान सुनिएगा, एग्जैक्टली 445 का एसएल नहीं लगाना है। जब तक 445 के ऊपर रहेगा तब तक आपको बने रहना है। 445 का अगर मान लीजिए नीचे कोई कैंडल बंद हो जाए तो आपको उस केस में निकलना है, ठीक है। अच्छा, इसका टारगेट आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, जाके जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। दोस्तों देखिए टेलीग्राम ग्रुप में मैं आपको और भी लर्निंग के आइडियाज देते रहता हूं, ठीक है। जैसे कि मैं आपको चार्ट शेयर करता हूं ताकि आप लोग वहां पे लर्निंग समझ पाएं, ठीक है। वहां पे मैं आपको चीजें समझाता भी हूं, तो इसीलिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं कि इस लाइन के आसपास, इस रेजिस्टेंस के आसपास बार बार एक्सिस बैंक ना रेजिस्टेंस ले रहा था, देख रहे हैं दो बार। अब ये निकल चुका, अब ये ऊपर जाने को रेडी हो चुका है। एक्सिस बैंक हमको बाय करके चलना है। चलिए बात करते हैं दूसरे stock की। जो दूसरा stock है हमारे लिस्ट में उसका नाम है आईजीएल। दोस्तों आईजीएल को हमको बाय करके चलना है। कैसे बाय करके चलना है, क्या इसके पीछे का प्राइस एक्शन है, आइए समझते हैं। दोस्तों देखो आईजीएल ने क्या किया है, आईजीएल ने एक बहुत ही क्रूशियल रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे दिया। आप देख रहे हैं ये कितना है, वन टू थ्री फोर, चार बार रेजिस्टेंस लिया करता था ये, चार बार, ठीक है।
अच्छा, ये रेजिस्टेंस कितना है लेवल दोस्तों? ये लेवल है आपका 395। 395 क्या है? सीआर, क्रूशियल रेजिस्टेंस है, ठीक है, क्रूशियल रेजिस्टेंस था। अब ये इसके ऊपर निकल चुका, अब हमें क्या करना है? बाय करके चलना है। आपका एसएल कितना होगा दोस्तों? आपका एसएल होगा 393 का, ठीक है, और जब तक 395 के ऊपर है आपको बाय करके चलना है। देखिए आईजीएल ना बहुत गिर भी चुका था, इसीलिए अब ये ऊपर जाने को रेडी हो गया। और दोस्तों यहां पे आप देख सकते हैं कि आईजीएल ने ट्रिपल बॉटम भी लगाया है, करीबन have a look 1 and 2 and 3। तो अब क्या करना है, हल्का फुल्का जब डिप मिलेगा ना, आप अपना प्राइस एक्शन फाइंड आउट कीजिएगा और वहां पे बाय आप कर सकते हैं आईजीएल को, ठीक है। अच्छा, एक चीज मैं आपको और बता दूं, आपको तो मैंने एक प्राइस एक्शन बहुत सिंपल सा, बहुत पावरफुल सा बताया ही है, यूट्यूब पे मैंने वीडियो अपलोड की है। वो क्या है हमारा बुलिश इंगल्फिन। ये क्या है हमारा रेड कैंडल, इसके अंदर छोटी कैंडल मर्ज हो गई है। जैसे ही इसका हाई टूटेगा ये करने वाला एक धांसू मूवमेंट, शानदार मूवमेंट देने वाला है, तो प्रिपेयर रहिएगा आईजीएल में, इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड में। यहां पे आप देख सकते हैं कि अगर इसको नीचे जाना होता तो ये कब का नीचे चला गया होता, ठीक है। ये इसको इसने क्या किया है, रिस्पेक्ट किया है और आज ये ब्रेकआउट दे चुका है, इसलिए हमको बाय करके चलना है आईजीएल में, ठीक है। अच्छा, बात करें लास्ट stock की, जो लास्ट stock है हमारा, जो बोनस stock है हमारा, उसका नाम है जुबिलेंट फूड। दोस्तों जुबिलेंट फूड एक बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट पे है। ये, ये सपोर्ट कितना है, 1865 का, ठीक है, crucial support CS 1 2 and 3। अब ये आके सपोर्ट लिख चुका है, ठीक है, थोड़ा ध्यान सुनिएगा। अब क्या करता है, अगर एक कल 1865 के नीचे अगर लगातार रहता है तो यू कैन गो शॉर्ट, आप शॉर्ट होल्ड कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से टारगेट एसएल सेट कर सकते हैं। परंतु मान लीजिए अगर 1165 के नीचे अगर क्लोज ना होके अगर ये इसके लेवल को ऊपर बीच ब्रीच कर देता है, दोस्तों ये लेवल कितने का है, ये लेवल है आपका 1875 का। अगर ऊपर साइड 1875 के लेवल के ऊपर अगर क्लोज हो जाता है तो आप फिर बाय कर सकते हैं जुबिलेंट फूड को। तो ये दो लेवल हैं जिसमें आपको कल एक रेंज प्ले करके चलना है, क्योंकि यहां पे आप देख सकते हैं कि आसपास आने के बाद ये क्या कर चुका है, ये रेंज बना चुका है। अब इस रेंज का आइदर ब्रेकआउट और आइदर ब्रेकडाउन हमें देखने को मिलेगा, तो आप प्रिपेयर रहिएगा कल के लिए। सो दोस्तों हम जान चुके हैं अपने तीन stocks. दोस्तों कल है निफ्टी और bank nifty की वीकली एक्सपायरी, तो थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा, मार्केट में काफी सारी न्यूज भी है, ठीक है। जो stock मैंने बताए हैं उसको आप अंधाधुन बाय मत कीजिए, आप सही से लेवल पे बाय कीजिए। दोस्तों मैं आपको एक चीज बताना भूल गया, एचडीएफसी लाइफ जो हमने आपको कल बोनस stock में दिया था, दोस्तों आज यहां पे आप देख सकते हैं कि एचडीएफसी लाइफ का 10 मिनट का कोई कैंडल नीचे तो क्लोज हुआ नहीं, 605 के नीचे जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। और क्या हुआ, आज ये इसके 614 के ऊपर क्लोज हुआ था, जो कि 614 के ऊपर जैसे क्लोज हुआ इसने 617 का हाई लगाया। तो अगर आपने यहां पे बुक कर लिया होगा अच्छी बात है, परंतु ये आज बहुत ज्यादा वोलेटाइल था रियली में। आज इसने क्या किया, ऊपर भी गया नीचे भी आ गया। तो इसमें हो सकता है कुछ लोगों का लॉस हुआ हो, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा होता रहता है। ये बहुत रेंज बाउंड stock था, आज खुद देखिए आज ये कहीं नहीं गया, ठीक है। तो इसमें हमारा नॉर्मल सा वो रहा, उसमें कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हुआ नहीं। सो दोस्तों I hope आपने कुछ सीखा होगा, समझा होगा हमारी आज की वीडियो में। इसी प्रकार से सीखते रहिए, समझते रहिए।
दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। दोस्तों अगर आपको इसी प्रकार से रेगुलर बेस्ड कंटेंट चाहिए, एजुकेशनल बेस्ड कंटेंट चाहिए, तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। और दोस्तों आप सबका ढेर सारा प्यार के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार आप सबको।